दोस्तों, ब्लैक मांबा सांपों की सबसे खतरनाक प्रजाति है। अफ्रीका का यह बेहद जहरीला सांप दुनिया के सबसे दस जहरीले सांपों में शामिल है। ब्लैक मांबा अफ्रीका में हर साल औसतन बीस हजार मौतों के जिम्मेदार हैं। तो आइए जानते हैं इस खौफनाक सांपों के बादशाह के बारे में। दोस्तों, ब्लैक मांबा रेंगने की गति के मामले में दुनिया के दूसरे सांपों से बहुत आगे है। यह बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भाग सकता है। यह इतना एग्रेसिव होता है कि खतरा महसूस होने पर यह कुछ ही सेकेंड में लगातार दस से बारह बार काट सकता है, जिसके कारण शिकार के शरीर में चार सौ मिलीग्राम तक का जहर छोड़ देता है। दूसरी विशेषता यह है कि ब्लैक मांबा परिस्थिति के अनुसार अपना रंग बदल सकता है। वैसे यह सांप देखने में बेहद ही खतरनाक होता है। अपने नाम के विपरीत ब्लैक मांबा पूरी तरह से ब्लैक यानी काला नहीं होता, बल्कि थोड़ा ब्राउन और ऑलिव से लेकर ग्रेड से के लिए होता है। वैसे इसे यह नाम इसके मुंह के अंदर के गहरे नीले भाग के लिए दिया गया है। यह सांप जंगल के झाड़ और पेड़ों में रहना पसंद करते हैं। ब्लैक मांबा की लंबाई लगभग दो मीटर तक होती है, पर कई बार साढ़े चार मीटर तक लंबे ब्लैक मांबा के सांप भी जंगल में देखे गए हैं। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि यह सांप हमारी दुनिया के दस सबसे खतरनाक और जहरीले सांपों की लिस्ट में शामिल है। इसका जहर तेजी से प्रक्रिया करने वाला होता है। इसका एक मिलीग्राम जहर ही इंसान को मारने के लिए काफी होता है। इसके काटते ही इंसान की आंखों के आगे अंधेरा छा जाता है। काटने के पंद्रह मिनट से लेकर तीन घंटे के अंदर इंसान की मौत हो जाती है। एंटी वेनम बनने से पूर्व इसे काटा कोई भी इंसान बच नहीं सकता है। अफ्रीका में यह सांप इतना ज्यादा पाया जाता है कि सांप के काटे व्यक्ति को अस्पताल पहुंचते ही सबसे पहले इसी सांप का एंटीडोट दिया जाता है। ब्लैक मांबा एक बार में छह से पच्चीस अंडे देता है। एक बार अंडा देने के बाद यह सांप उन्हें छोड़ के चली जाती है। उसके तीन महीने बाद बच्चे बाहर आ जाते हैं, जिसकी लंबाई 16 से 24 इंच होती है। यह सांप लगभग 11 साल जिंदा रहते हैं। यह सांप आमतौर पर छोटे जीव जंतु और पक्षियों का शिकार करना पसंद करते हैं। इस सांप के शिकार करने का तरीका भी अन्य सांपों से बिल्कुल जुदा होता है। सबसे पहले यह अपने शिकार के तेजी से पीछा करके उसे पकड़ते हैं, फिर उसके अंदर अपना पूरा जहर छोड़ देते हैं। उसकी नजर अपने शिकार पर तब तक रहती है जब तक उसका जहर असर दिखाना शुरू नहीं कर देता। कुछ देर बाद ही जैसे ही उसका शिकार पैरालाइज होकर मर जाता है, वैसे ही वह उसे खाने के लिए आगे बढ़ते हैं और जल्दी ही वह अपने शिकार को निगल लेते हैं। दिलचस्प बात यह है कि सांप अपने से चार गुना बड़े जीव को भी खा सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।